आखिरी छह गेंदें और 29 रन का टारगेट लगभग असंभव, पर यहीं चमका एक नाम जो अब सबकी जुबां पर है, Rinku Singh. Rinku Singh ने लगातार पाँच गेंदों पर छह छक्के लगाकर कोलकाता नाइट राइडर्स को जीत दिला दी। सिर्फ जीत ही नहीं दिलाई, कई रिकॉर्ड तोड़े। रिंकू से पहले अब तक किसी भी खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी लीग या इंटरनेशनल क्रिकेट के 20वें ओवर में पाँच लगातार छक्के लगाकर अपनी टीम को जीत नहीं दिलाई थी। आखिरी ओवर में सबसे ज्यादा 29 रन बनाकर जीत दिलाने का भी रिकॉर्ड बना। इससे पहले महेंद्र सिंह धोनी 20वें ओवर में 23 रन बनाकर चेन्नई को जीत दिला चुके हैं। कोलकाता ने रिंकू को 80 लाख रुपए में खरीदा था, पर रिंकू को उम्मीद थी कि सिर्फ 20 लाख मिलेंगे, वो भी उनके लिए काफ़ी थे क्योंकि परिवार गरीब था। रिंकू आज IPL के सबसे चर्चित स्टार हैं, लेकिन एक वक्त ऐसा भी था जब रिंकू cylinder delivery करते थे। तंगी ऐसी थी कि झाड़ू-पोछा करने की भी नौबत आ गई थी। एक इंटरव्यू में रिंकू ने अपनी जिंदगी के बारे में बात की थी। उन्होंने बताया कि परिवार में पांच भाई हैं। पापा cylinder delivery का काम करते थे। हम पांचों भाइयों से भी काम करवाते। जब कोई नहीं मिलता तो डंडे से पीटते। हम सारे भाई बाइक पर दो-दो सिलेंडर रखकर होटलों और घरों में डिलीवरी करने जाते थे। सभी ने पापा को भी सपोर्ट किया और जहां भी मैच होते तो सारे भाई एक साथ ही खेलने जाते थे। मोहल्ले में छह सात और लड़के थे जिनके साथ पैसे मिलाकर गेंद लाते। टेनिस और लेदर बॉल से क्रिकेट खेलना शुरू किया था। यूपी के Aligarh में मॉडर्न स्कूल से भी क्रिकेट खेला। इंटर स्कूल टूर्नामेंट में बत्तीस बॉल पर चौवन रन की नॉट आउट पारी भी खेली। शुरुआत में क्लब क्रिकेट खेलने का पैसा नहीं था तो सरकारी स्टेडियम में कार्ड बनवाकर प्रैक्टिस करता था। मैच खेलने के लिए पैसे लगते, घर वालों से मांगते तो कहते कि पढ़ाई करो। पापा खेलने के लिए हमेशा मना करते थे, मम्मी थोड़ा सपोर्ट करती थी। शहर के पास एक टूर्नामेंट हुआ, उसके लिए पैसे चाहिए थे तो मम्मी ने दुकान से एक हजार रुपये उधार लाकर दिए थे। इस मैच के बाद रिंकू ने कहा कि मैं परिवार, मैं किसान परिवार से आता हूं और पिता ने बहुत स्ट्रगल किया। मैंने जितने भी शॉट्स ग्राउंड के बाहर लगाए ये उन्हें ही समर्पित हैं जिन्होंने मेरे लिए अब तक बलिदान दिया। KKR की जीत के बाद Aligarh स्टेडियम के पास दो छोटे कमरों का घर हर जगह चर्चा में है। इसी में रिंकू अपने पांच भाई बहनों और माता-पिता के साथ रहते थे। अब उनके IPL में आने के बाद सब बदल गया। रिंकू ने IPL सिलेक्शन की भी कहानी बताई। रिंकू ने कहा कि सोचा था 20 लाख में जाऊंगा, लेकिन मुझे 80 लाख में खरीदा गया। पहली चीज जो दिमाग में आई वो यह थी कि बड़े भाई की शादी में मैं भी कुछ मदद कर पाऊंगा, बहन की शादी के लिए भी कुछ बचा लूंगा और एक अच्छे से घर में शिफ्ट हो जाऊंगा। तीन साल पहले परिवार पर 5 लाख का कर्जा था। कर्ज चुकाने में दिक्कत आ रही थी। ये हम लोगों के बस से बाहर की चीज थी। मैं नौवीं फेल हूँ, जानता हूँ कि क्रिकेट ही इकलौता चांस है। यूपी की अंडर नाइनटीन टीम से खेल रहा था तो वहाँ मिलने वाली रिप्रेजेंटेशन मनी यही कर्ज चुकाने में चली जाती थी। दो साल पहले इंडिया अंडर 19 के लिए भी चांस बने, पर अंडर 19 वर्ल्ड कप में नहीं खेल पाया। परिवार की मुश्किलें देखते हुए क्रिकेट पर पूरा फोकस करना ही पड़ा। रिंकू कहते हैं कि लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया, लगता है कि भगवान उन दिनों की भरपाई कर रहे हैं। रिंकू ने आगे बताया कि परिवार को भी तब भरोसा होने लगा जब दिल्ली के एक टूर्नामेंट में मैन ऑफ द सीरीज जीतने के बाद मोटरसाइकिल मिली थी।
जल्द ही इससे भी cylinder delivery की जाने लगी। रिश्तेदार बोलते थे कि भाई के साथ काम कर लो। भाई से बोला कि कहीं काम दिला दो तो उसने मुझे कोचिंग में झाड़ू-पोछा की जॉब दिलाई। मैंने मना कर दिया। मुझे पता था कि मेरे लिए क्रिकेट ही सब कुछ है। वहां से गेम पर ही पूरा फोकस लगाया। क्रिकेट ही एकमात्र ऑप्शन था। रिंकू ने कहा कि बचपन में अच्छा खेलने लगा तो दूसरी टीमों में मौका मिलने लगा। पैसे भी नहीं लगते थे। कोच मसूद अमीनी सर ने भी खूब सपोर्ट किया। मोहम्मद जीशान भैया ने क्रिकेट किट दिलाई। 2010-11 में यूपी स्टेट अंडर 16 टीम के ट्रायल दिए, लेकिन फर्स्ट राउंड में बाहर हो गया। 2012 में पहली बार अंडर 16 टीम में सेलेक्ट हुए। पहले ही मैच में एक सौ चौवन रन बना दिए। अंडर 19 टीम में सिलेक्ट होने के बाद रणजी ट्रॉफी डेब्यू भी कर लिया। यहां से विजय हजारे और सैयद मुश्ताक अली टी ट्वेंटी ट्रॉफी भी खेलने लगा। उन्होंने कहा कि घरेलू क्रिकेट की वजह से मुझे नोटिस किया जा रहा था। 2021 में पंजाब किंग्स ने खरीदा, पर पूरा सीजन बेंच पर ही बीत गया। इसके बाद मुंबई इंडियंस ने सिलेक्शन ट्रायल के लिए बुलाया। वहां 31 बॉल पर इक्यावन रन बनाए। मुझे लगा कि मैंने कुछ प्रभाव डाला। घरेलू क्रिकेट में अच्छा कर रहा था। रिंकू ने बताया कि उम्मीद थी कि मुझे कोई खरीदेगा, पर इतना ज्यादा पैसा देकर खरीदेगा ये कभी नहीं सोचा था। मेरे खानदान में इतना पैसा कभी किसी ने नहीं देखा।